नमस्कार दोस्तों, महाभारत के पात्रों की श्रृंखला में आज हम बात कर रहे हैं महाभारत के प्रमुख पात्र महान धनुर्धारी सूतपुत्र कर्ण के जीवन परिचय के विषय में। दोस्तों, महान धनुर्धारी सूतपुत्र कर्ण के जीवन परिचय का यह दसवां भाग है। अगर आपने इसके पहले के सभी भागों को अभी तक नहीं देखा है तो कृपा कर पहले आप उन भागों को देखिएगा, जिससे आपको सूतपुत्र कर्ण के जीवन परिचय को समझने में ज्यादा आसानी होगी। दोस्तों, जैसे कि पिछले भागों में हमने जाना कि किस प्रकार देवराज इंद्र ने कर्ण से अपना प्रतिशोध लेने के उद्देश्य से कर्ण के जीवन में बाधा उत्पन्न की, और आज हम जानेंगे कि कर्ण को एक निर्धन ब्राह्मण ने क्यों और क्या श्राप दिया। तो चलिए शुरू करते हैं। भगवान परशुराम द्वारा दिया गया श्राप और आशीर्वाद दोनों को ही अपने साथ लिए कर्ण वापस हस्तिनापुर की ओर जाने लगे कि तभी एक निर्धन ब्राह्मण अपने परिवार के साथ विलाप कर रहा था। उनको विलाप करता देख कर्ण ने उनसे उनके विलाप करने का कारण पूछा। तब ब्राह्मण ने बताया कि उनके गाय के बछड़े को किसी ने चुरा लिया है। ये गाय ही उनके जीवन व्यतीत करने का एकमात्र सहारा है। तब कर्ण ने ब्राह्मण से कहा, आप व्यतीत ना हो ब्राह्मण देवता, मैं आपको आपका बछड़ा सहकुशल ला कर दूंगा। ब्राह्मण को दिलासा देकर कर्ण निकल पड़ते हैं बछड़े की खोज में। असल में ब्राह्मण के बछड़े को इन्द्रदेव के आदेश अनुसार एक राक्षस ही चुरा कर ले गया था, क्योंकि देवराज इंद्र कर्ण से वो पाप करवाना चाहते थे जिसके परिणाम स्वरूप कर्ण को एक और श्राप मिल जाए, जिससे देवराज इंद्र का प्रतिशोध भी पूर्ण हो जाए और संसार के सर्वश्रेष्ठ धनुर्धारी बनने के रेस में कर्ण देवराज इंद्र के धर्मपुत्र अर्जुन से हमेशा पीछे रहे। इस उद्देश्य को पूर्ण करने हेतु देवराज इंद्र ने ये माया जाल रचा था। कर्ण ने ब्राह्मण को वचन तो दे दिया कि वो उनको उनका बछड़ा सहकुशल वापस लाकर देंगे, पर कर्ण को बछड़ा कहीं भी नजर नहीं आ रहा था। अंत में उन्हें एक दलदल के समीप एक राक्षस के साथ वो बछड़ा नजर आया और जब कर्ण ने उस राक्षस को बछड़ा वापस करने को कहा तो राक्षस ने मना कर दिया और कहा कि इसे मैंने प्राप्त किया है, ये मेरा भोजन है, इसे मैं किसी भी हालत में तुम्हें वापस नहीं करूंगा, इसलिए लौट जाओ यहाँ से। राक्षस की बात सुनकर कर्ण बोले, मैं किसी निर्दोष जीव की हत्या नहीं होने दूंगा, इसलिए अंतिम चेतावनी देता हूँ, वापस कर दो इस मासूम बछड़े को। पर राक्षस नहीं माना। फिर राक्षस और कर्ण के मध्य घमासान युद्ध हुआ। पर जब कर्ण ने उस राक्षस को मारने के उद्देश्य से बाण छोड़ा, तब वो राक्षस अदृश्य हो गया और गलती से वो बाण उस मासूम बछड़े को जा लगा और बछड़ा दलदल में जा गिरा, जिससे बछड़े की मृत्यु हो गई। इस दौरान बछड़े का मालिक वो ब्राह्मण वहां आ पहुंचे और अपने बछड़े को मृत अवस्था में देखकर वो कर्ण पर अत्यंत क्रोधित हुए और उन्होंने कर्ण से कहा, तुमने मेरे मासूम बछड़े की हत्या कर दी। कर्ण ने उनको बहुत समझाया कि उन्होंने उस राक्षस को मारने के उद्देश्य से बाण छोड़ा था, पर वो राक्षस अदृश्य हो गया और बाण गलती से बछड़े को लग गया। पर ब्राह्मण देव ने कर्ण की एक ना सुनी और कहा, हे धनुर्धारी, तुमने गौ हत्या का बहुत बड़ा पाप किया है, तुम्हें इसका परिणाम अवश्य मिलेगा। इस पर कर्ण ने ब्राह्मण देवता से कहा, हे ब्राह्मण देव, पाप तो मुझसे हुआ है, पर मैंने जानबूझकर ये पाप नहीं किया है। ये पाप मुझसे अनजाने में हुआ है, मुझे क्षमा कर दीजिए। मैं जानता हूँ कि ये बछड़ा आपके लिए केवल एक पशु मात्र नहीं था, वो आपके जीवन जीने का एकमात्र सहारा था। मैं आपकी पीड़ा समझ सकता हूँ, इसलिए इस हानि की पूर्ति मैं आपको करूँगा। इस पर क्रोधित होकर ब्राह्मण देव कर्ण से कहते हैं, हे धनुर्धारी, यदि मैं तुम्हारे बालक की हत्या कर अपनी संपूर्ण संपत्ति तुमको दे दूं, तो क्या तुम मुझे कभी क्षमा कर पाओगे? कदापि तुम मुझे क्षमा नहीं कर पाओगे। तुमने महापाप किया है। ब्राह्मण देवता के कटु वचन सुनकर कर्ण ने ब्राह्मण देवता के समक्ष अपना पक्ष रखने की बहुत कोशिश की कि उनसे ये पाप अनजाने में हुआ है, उन्होंने ये सब जानबूझकर नहीं किया है। परंतु कर्ण की बातों का कोई लाभ नहीं हुआ। ब्राह्मण देवता कर्ण की कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं थे। अपने बछड़े के मृत शरीर को देखकर मानो ब्राह्मण देवता अपना आपा खोते जा रहे थे और कर्ण पर अपने कटु वचनों की वर्षा किए जा रहे थे।
वो कर्ण से आगे कहते हैं, हे धनुर्धारी, वो बछड़ा मात्र एक पशु ही नहीं था हमारे लिए, वो हमारे परिवार का सदस्य था जिसकी तुमने निर्मम हत्या कर दी। इसलिए इस गौ हत्या के पाप के परिणाम स्वरूप मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि जिस तरह तुमने कीचड़ में फंसे मेरे असहाय बछड़े को मारा है, ठीक उसी प्रकार एक दिन तुम भी भूमि पर असहाय गिरे पड़े रहोगे और तुम्हारी कोई सहायता नहीं करेगा, और मेरे बछड़े की भांति तुम्हारी मृत्यु भी इसी प्रकार होगी, तुम्हें कोई दया नहीं मिलेगी। हे धनुर्धारी, ये एक दुखी ब्राह्मण का श्राप है जो कभी व्यर्थ नहीं जाएगा, वो अवश्य पूर्ण होगा। और ब्राह्मण देव द्वारा कर्ण को दिया गया ये श्राप महाभारत युद्ध में पूर्ण हुआ। जब महाभारत युद्ध भूमि में कर्ण के रथ का पहिया कीचड़ में फंस गया था और कर्ण अपने रथ के पहिए को कीचड़ से निकालने की कोशिश में लग जाते हैं, उसी क्षण श्री कृष्ण के कहने पर अर्जुन कर्ण पर बाण छोड़ देते हैं, जिससे कर्ण की मृत्यु हो जाती है, जिसके विषय में हम विस्तार पूर्वक कभी और चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, ये थी एक ब्राह्मण देव द्वारा कर्ण को दिया गया गौ हत्या के श्राप की कहानी। आज के लिए बस इतना ही। अगली वीडियो में हम कर्ण के जीवन से संबंधित कई और विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।